कि अपना एयर एलेमेंट तो उसके लिए हमने अधरवत्ती जला लेंगे मैं पैर क्रॉस करके बैठ सकते हैं क्या अभी करते हैं बैडना बैठाब हों कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें कोई एनर्जी फ्लो की बात नहीं हो रही है पर आप थोड़ा बहुत एनर्जी अपनी बॉड़ी के अंदर स्कैन करेंगे लेकिन प्रॉब्लम नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आप जस्विजुलाइज करिए कि आपने कोई ऐसा एरेजमेंट का सोस जो है वह अपने सामने जलाया है अपने कमरे की खिड़कियां कुली भी हैं जिससे कि स्वच हवा बहार से आपके घर के अंदर आपके कमरे में आ रही हैं जहां पर आप आराम से बैठे हैं और आप wind chime की जस्विजुलाइज करें कि आप उसकी आवाज को सुन रहे हैं अब आपको focus करना है अपने स्वास पर और जब आप स्वास ले रहे हैं तो शांती पुर्वक स्वास लेजी और जब स्वास ले रहे हैं ये दो तीन affirmations मैं कहूंगी जो affirmations आप repeat कर सकते हैं मेरे पाग तो आपको बोलना है कि मैं willingly सोच समझ कर अपने निरने के हिसाब से अपने जीवन में जो भी fears है negativity है जो मुझे block करती हैं मेरा सच बोनने से उन सब को मैं release कर रहा हूँ So I release willingly all fears and negativity जो मुझे block करती हैं मेरा सच बोनने से जब आपने ये affirmation बोल ली हैं उसके बाद second affirmation बोली है My mind is free मेरा दिमाग जो है वो free है वो किसी प्रकार से blocked नहीं है clear है और मैं जो चाहता हूँ जीवन में मैं जो भी करना चाहता हूँ जो भी देखना चाहता हूँ जो भी अपने जीवन में invite करना चाहता हूँ वह सारी चीजों को मैं करने में सक्षम हूँ तो मेरे पास वह clarity है दिमाग की, सोच की, विचार की तीसरी चीज, I understand that my thoughts create my reality तो जीवन में मेरे साथ जो भी गटित हो रहा है जो भी मेरे जीवन में मेरे साथ होता है या होगा वह मेरी खुद सोच के हिसाब से होगा और इसी लिए इस समझ के साथ ही मैं अपने उन thoughts को यह energy देना हूँ यह ताकत दे रहा हूँ कि वहाँ मुझे अपनी dreams, मेरे desires के पास लापा है नस्दीक लापा है क्योंकि मुझे विश्वास है कि मुझमे वह ताकत है कि मैं अपने जीवन को अपने हिसाब से बना पाँ, सवाब पाँ अब जब आपने ये तीन affirmations बोल ली है तो आप अब अपनी breath पर ध्यान देशे हो सकता है आपकी स्वास में थोड़ा बदलावाय क्योंकि ये भारी भरकम affirmations आपने कही जरूरी नहीं है कि affirmations से आप पूरी तरह से agree करते वो सकता है आपके मन में कुछ ऐसे विचार हों के नहीं ये बोल तो दिया लेकिन कही न कहीं तो मुझे ये बात से में आशंक पर आशंका है मुझे मन में आशंका है कि ये है बात सही नहीं पर anyway हम उस बात पर अभी आएंगे अभी आप स्वास लीजे inhale और आप इस विचार के साथ स्वास लीजे कि मैं अपने जीवन में, अपने थौट्स में, अपने डिजायर्स में मेरे अंदर एक बैलेंस है so I am in balance with my thoughts and desire और आप स्वास छोडेंगे जब आप स्वास छोडेंगे लंबी स्वास छोडेंगे और इस थौट के साथ सो छोडेंगे कि आप जीवन में क्या कर सकते हैं जिससे कि आपके जीवन में balance आ सके तो आपने जब inhale किया तो यह इस विचार के साथ किया कि मेरे, मुझे यह विश्वास है मैं सोचता हूँ कि मेरे जीवन में जो कुछ हो रहा है जो मेरे thoughts हैं, जो मेरे desire हैं वो balance में है लेकिन क्योंकि अंदर कुछ ना कुछ ऐसा विचार होगा जो इस बात से conflict करना होगा तो वह विचार जो कह रहा है कि नहीं, ऐसा नहीं है तो अब मुझे उसको बाहार निकालना है पर उसके लिए मुझे उससे प्रश्न करना है तो मुझे क्या करने की जर्वत है What can I do to balance my thoughts and desire So again inhale इस समझ के साथ अगर आपको समझ भा रहा है inhale कि मेरे thoughts सब balance में और जब एक्सेल कर रहे हैं तो यह विचार जो चिंता का विचार है कि मैं नहीं ऐसा नहीं है तो मैं उसको एक्सेल करना हूँ पर यह सोच के साथ कि मेरे को क्या करनी की जर्वत है जिससे कि मैं इन विचारों को बराबर कर सकना अब जब आपने यह कर लिया दो-तीन बार take deep breath So take deep breath in My life, my thoughts are in balance Exhale What I need to do What can I do to balance them आप जो मैंने affirmations आपको शुरुवात में बोली थी अब आप उस पे ध्यान करेंगे और जब आप जब मैं बोलूगी तो आप अपना ध्यान अपने शरीर पर रखेंगे और शरीर में कैसी प्रतेक्रिया होती है उस पर ध्यान करेंगे जब मैं कहती हूँ जो कि आप अपने आप से कहते वे सूचिए कि आप यह बात अपने आप से कह लेंगे कि मेरे अंदर जो भी फियर नेगेटिविटी है जो मुझे ब्लॉक कर रही है मेरा सच बोलने पर आज मैं उसे अपने शरीर से विलिंग ली रिलीस करना हूँ कर रही हूँ जब आपने यह कहा तो आपके अंदर शरीर के किस भाग में कोई हल्चल या कोई ऐसा महीसूस हुआ आपको जैसा कोई करन पास हो रहा है कोई ऐसी चीज जहां पर आपको ये disturbed फिल कर रहा है just observe that again I am saying I willingly release all fear and negativity that blocks me from speaking my truth मेरा सच बोलने से जो मुझे रोकता है डोकता है जो मेरा खुद का फियर है मेरा खुद का दोट है आज मैं उसे अपने अंदर से बहार निकाल रहा हूँ निकाल रही हूँ जब आप ऐसा सोचते हैं तो आपके अंदर उसकी कैसी प्रतिख्रिया होती है अगर वो सकता है आपको गले में कुछ दर्थ हो वो सकता है आपको हाट में कुछ पेहन हो वो सकता है आपके हाथ थोड़े हिलना हो सकता है आपका शरीर थोड़ा हलका सा महसूस करे कुछ हलचल सी हो कुछ बैठने में दिक्कत हो जो भी आपको उसे सिरफ अनुभव करना है और अगर आप चाहिए तो आप लिख भी सकते हैं क्योंकि ये बात मैं आपसे बात में पूछूँगी अब जब आपने ये अफर्मेशन को बोल दिया अब हम दूसरी अफर्मेशन पे जाते हैं कि मेरा दिमाग जो है वो फ्री है वो क्लियर है एकदम थौट क्लियर है मैं सोच सकती हूँ आराम से क्लियरली मैं जीवन में क्या चाहती हूँ या मैं जीवन में क्या चाहता हूँ इसके बारे में मेरे अंदर इसी प्रकार से कोई कन्फूशन नहीं मेरे mind में कोई confusion नहीं है मैं पूरी तरह से clear हूँ in my thoughts, in my mind जब आप ये बात बोलते हैं आपको कैसा महसुस लता है again observe what is your feeling which part of your body you are feeling what happens to that part आपके शरीब में क्या अनुबब आपके है और जब आपने उस बात का अनुबफ कर लिया और आप अगर चाहिए तो फिर से बोल सकते हैं अगर आपको कुछ भी अनुबफ नहीं हुआ कि मेरा दिमाग free है clear है मैं जो चाहता हूँ मैं जो चाहती हूँ वह उसके बारे में मैं बहुत ही अच्छी तरह से जानती हूँ मुझे पता है क्या करना है अब हम जाएंगे जो भी घटत हो रहा है जो भी मेरा जीवन जिस प्रकार से भी चलेगा जिस प्रकार से भी वह बनेगा जो भी मैं बनूंगी वह सब मेरे हिसाब से बन जाए मेरे इस thoughts के हिसाब से बन जो जो मैं सोचती हूँ वही हुईता है, उसी प्रकार से मेरे जीवन चाया बनती है, उसी प्रकार से वही रंग, वही रूप, वही लोग, वही चीज़े मेरे जीवन में घटित होती हैं, जैसा मैं चाहती हूँ, जैसा मैं विचार करती हूँ. और इसे लिए क्योंकि मैं इस बात से पूरी तरह से सहमत हूँ तो मैं अपने उन विचारों को यह एनाजी दे रहे हूँ वह उर्जा दे रहे हूँ कि वहां सही तरह से सूच सके और मुझे अपने जीवन के उस लक्ष तक पास लेकर आ सके जो मैं चाहती हूँ अपने जीवन में करना जब आप यह बात सोचते हैं तो कहां पर आपके शरीर में इस बात से या तो आप negate करते हैं agree नहीं करते हैं, disagree करते हैं disagree करते हैं, तो क्यों करते हैं, कहां पर करते हैं, कैसे करते हैं Just note and observe that उस पर ध्यान दीजिए, उस पर रखना, शरीर का अंदर क्या हो रहा है आपके मन में क्या हो रहा है, आपका शरीर कैसे आपको बता रहा है यह सही है कि गलत है, इससे आप सहमत है कि असहमत है और जब आपने यह तीनों विजार कर लिए हैं अब आपको जो भी आपको दिखा, जो भी आपको अनगाफ को आपको सच बोलना है डर नहीं करना है तो जहां पर भी आप अपने जीवन में कुछ भी कहने से डर है कुछ भी बताने से डर है संकोच करने है अपने आपको पीछे हटा रहे है जबे भी आप ऐसी सिट्वेशन्स में आते हैं जहां पर आपको आगे रहना है अपनी चीजों को बागडोर को समालना है उनको अपने थौट्स को परिवर्दित करना है अपनी चीजों के अंदर उसको बनाने में तो कहां पर आप रुख जाते हैं सहम जाते हैं डर जाते हैं जिस्ट ऑन दाट यूँआफ तो अब्सवर्ब और अगर आप सहमते हैं डरते हैं आपको क्या करने की जबत है उन चीजों के से उभरने के लिए यह भी आपकी बॉड़ी आपका माइंड जानता है उसके पास इसका जवाब है So just ask your mind What can I do? क्योंकि मैं डर रहा हूँ मैं सहम रहा हूँ मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ मुझे दिक्कत आ रहे हूँ तो क्या करने की जरुवत है मुझे अगर मुझे इन चीजों से उभर ना है आगे बढ़ना What I need to do to speak my truth और शानती से जवाब इन सब चीजों से पूरी तरह से आपको जवाब मिल गया है और हो सकता है आपका मन अभी थोड़ा चिंतित हो थोड़ा इस प्रकार से हो जैसे के आपको ऐसा लग रहे है कि क्या होगा कैसे होगा So just keep your hand on your heart अपने हिदे पर हाथ रखे और अपने काग को बोलिए All will be well सब कुछ थीक हो जाए कुछ तरने की बज़े नहीं कुछ चिंता करने की बज़े नहीं You will be able to create your own future Your own present and your future And with that assurance अपने आपको जबाब ने दे ले तो धीरे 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 Allow your breath to relax you स्वास लीजी हो सकता है इस समय आप ऐसे सती में थे जहां पर आपका focus आपकी स्वास से हट के आप है कही ना कहीं हो सकता है आपने तो मिनिट को अपनी स्वास रोग पी ले अब अपना ध्यान अपनी स्वास पर लेजे और अपनी स्वास से जो भी चिंता है जो भी मन में आशांका है उन्हें दूर करिए उन्हें बहार निकालिए And bringing new in head new wave of fresh air inside So धीरे धीरे स्वास को लीजे और स्वास छोड़ी जैसे जैसे स्वास छोड़ी शरीर में जो भी चिंता भी थी उसे दूर करते वे बहा निकालते वे शांत होते वे Slowly, slowly come down Balance yourself Feel in yourself अपनी body से पूरी तरह से connected अपनी mind से पूरी तरह से connected वह अज्ञान के साथ पूरी तरह से connected जिसके आपको जरुवत थी जिसके लिए आपने यह प्रिया की धीरे धीरे अपने हाथों फैरों के उल्लें को हिलाकर अपने shoulders को रूल करिये अपने दोनों हाथों को एक साथ लेकर आए और अपने हाखों पर लगाए and slowly, slowly open your eyes सब लोग बापिस आ चुके हैं कोई को शेर करना चाहता है तो आप बोल सकते हैं आनल जैन जी आपने भी हाथ उठाया वाए है और जो भी कोई बोलना चाहते हैं देखे करके बोलिए प्रीज जैसे आपने पताया था तो मुझे वैसे तो बोली में ऐसा कुछ मैसूस नहीं है कि एवल एक फिंगर में में उनको पेन सा मैसूस हुआ जैसे वेन कुछ खिच दिए उसके लेटर लेट्ट हैंड की यह अली फिंगर पर जब आप वो चीज़े बोल रहे थे तो आपको क्या लग रहा था कि जो भी चीज़ आप बोल रहे हो उससे आप पूरी तरह से सहमत हो आपको कोई प्रकार का चिंता, भे, डर, खौफ नहीं है इतना तो नहीं है लेकिन थोड़ा बोतो होता है अंदर देखो कुछ ना बुशतो हरे को होता है इसी बात नहीं कि डर नहीं होता है खौफ नहीं होता है हरे को अलग अलग तरह से चीज़ों से डर होता है है ना तो वो तो बात सही है लेकिन मेल चीज क्या है कि जीवन में आप जो करना चाहते हैं आप जो बनना चाहते हैं उस चीज में अगर वहाँ बैर रिकावर्ट बनके आ रहा है तो उसको कैसे हमको झेलना है, उस पे हमें कैसे अपने आपको कॉनकर करना है और आगे बढ़ना है that is the main thing, है न? तो हम वो identify करेंगे उसके पीछे क्या belief है, जैसे कि अगर मैं कोई चीज सोच रही है ये air element में अगर मेरा कोई जीवन में चीज नहीं मेरे बराबर से जा रही है उसके पीछे क्यों मैं अपने आप कोई चीज सोच रही होंगी, जो विचार कर रही होंगी जो मेरे past experiences से हो सकता है, मेरे ancestors के experience से हो सकता है मेरे खुद के या माता-पिता के उससे हो सकता है पर वो कहीं न कहीं मुझ में इस तरह से बैठ गया है वो डर कि वो मुझे उस चीज से उभरने नहीं दे रहा है तो वो चीज को तक पहुचना, उसकी तह तक पहुचना और उस चीज को बाहर निकालके उसको जगे कुछ और उसमें डालना जिस्से के जीवन में वहाँ भैर निकल के एक positive feeling आ जाए तो वो air element में हम उस तरह के exercises करेगी